नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Chef Sunil Singh. आज आपके साथ शेयर कर रहा हूं mushroom risotto. बहुत ही इंटरेस्टिंग डिश है, टेस्टी डिश है guys. Italian classic mushroom risotto कैसा बनाया जाता है मैं आपके साथ आज शेयर करूंगा टिप्स एंड ट्रिक्स, तो बने रहिए वीडियो के साथ। mushroom risotto बनाने के लिए मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है वाइट अनियन। आधा अनियन का मैंने मीडियम साइज़ वाला था, कुछ इस तरह से एकदम बारीक कट कर लिया था। इसी तरह से मैं यहाँ पे थोड़ा सा पार्सले लूँगा, उसे भी इस तरह से फाइन चॉप कर लूँगा गाइस। रिजोतो बना रहे हैं, mushroom risotto बना रहे हैं तो मशरूम तो जाएगा ही। अब क्वेश्चन कि mushroom risotto में कौन सा मशरूम जाएगा। वैसे तो इसके साथ पोर्चिनी मशरूम का इस्तेमाल किया जाता है mushroom risotto में, बट मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा हूँ shitake mushroom. ये ड्राई shitake mushroom था, इसे हमने पानी में आधा घंटे के लिए भिगा भिगाने के लिए छोड़ दिया था, तो ये इस तरह से सॉफ्ट हो जाते हैं। उसके बाद जो एक्सेस वाटर इसको निकाल देना है। आप इस पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं स्टॉक वगैरह में, अच्छा वो फ्लेवर रहता है इसमें दोस्तों। तो इस तरह से इसके स्टेम्स निकाल देने नहीं चाहिए, थोड़ा हार्ड होते हैं, इन्हें हमें आउट कर लेना है। उसके बाद मशरूम को रफली कट कर लेना है। तो अगेन नॉर्मल मशरूम में as compare to shiitake and porcini mushroom है, थोड़ा महंगे होते हैं, तो हर कोई अफोर्ड नहीं कर पाए इनको बाई करना। तो आप लोग normal button mushroom any type of mushroom का इस्तेमाल कर सकते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है। सो मशरूम को बाउल में निकाल के रख लेना है। अब mushroom risotto में सबसे बड़ा जो रोल प्ले करता है रिजोतो में वो है arborio rice. Arborio rice Italian short grain rice है, जो कि इटली के अर्बोरियो टाउन से बिलोंग करता है। ये बहुत ही स्टार्ची, स्टिकी, क्रीमीनेस इस राइस के अंदर रहता है। बहुत ही क्वालिटी वाला राइस है दोस्तों, इसीलिए राइस थोड़ा महंगा रहता है as compare to other rice. But हाँ, जब कभी रिजोतो बनाएं तो इसी राइस का इस्तेमाल करें। तो इससे रिलेटेड ऑलरेडी मेरे मेनू में डिश है रिजोतो, तो सोचा क्यों ना आपके साथ एक रेसिपी भी शेयर किया जाए। तो सबसे पहले पैन में जाएगा दो टेबल स्पून के करीबन Olive oil. तेल जैसे ही गर्म होना चालू हो जाए हल्का सा, उसके बाद हम इसमें चॉप किया हुआ गार्लिक थोड़ा सा ऐड कर लेंगे, क्योंकि सबसे पहले हमें मशरूम को सौते कर लेना है। साथ ही साथ जो रफली कट करके रखा हुआ था shitake mushroom को हमने उसे ऐड कर लेना है। थोड़ा सा इसमें सीजन कर लेना है सॉल्ट, या आप चाहिए तो थोड़ा क्रश ब्लैक पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल वो सारा स्किप कर रहा हूँ, सिर्फ नमक का ही इस्तेमाल करूँगा। थोड़ा सा पार्सले जो चॉप करके रखा हुआ था मैंने साइड में, वो भी डाल देना है। थोड़ी देर और सौते कर लेंगे। साथ ही साथ स्वाद अनुसार नमक, आप यहाँ पे थोड़ा सा क्रश ब्लैक पेपर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं।
सो mushroom हमारा ऑलमोस्ट डन हो चुका है, इसे साइड रख लेंगे। अगर आप फ्रेश mushroom इस्तेमाल कर रहे हैं तो थोड़ा टाइम लगेगा, you know mushroom जब कभी आप सौते करेंगे वो थोड़ा पानी वगैरह छोड़ेगा तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है। ये ड्राई mushroom था तो इसलिए काफ़ी ईजियर है। अभी आता है रिसोतो राइस बनाने की बारी। तो यहाँ पे दो से तीन टेबल स्पून के करीबन पहले मैं ऑयल डालूंगा और यहाँ पे जो फ्लेम है वो एकदम स्लो कर देना है दोस्तों, इस चीज़ का विशेष ध्यान है। उसके बाद जो ऑनियन हमने चॉप करके रखा हुआ था, ठंडे तेल में ही हल्का सा जैसा वार्म हुआ ऑयल, उसके बाद ही ऑनियन डाल देना है। ऑनियन को जितना स्लो फ्लेम में हो सके उतना स्लो फ्लेम में उसको लाइट गोल्डन ब्राउन के स्टेज तक लाना है, डार्क गोल्डन ब्राउन नहीं करना, इस चीज़ का विशेष ध्यान दें। साथ ही साथ मैंने यहाँ पे थोड़ा सा आधा टीस्पून के करीबन गार्लिक का इस्तेमाल किया है। गार्लिक टोटली ऑप्शनल है, आप चाहिए तो डालें, चाहिए तो स्किप करें। ऑनियन को लगातार स्टेयर करते रहेंगे जब तक इसका हल्का कलर चेंज ना हो जाए। तो कलर कुछ इस तरह से चेंज हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे Arborio Rice. सो ध्यान रहे, जब कभी भी Arborio Rice से आप रिजोतो बनाएं तो राइस को वॉश ना करें, इस चीज़ का विशेष ध्यान देना है। राइस डालने के बाद उसे दो से तीन मिनट तक टॉस करते रहिए एकदम स्लो आंच पे। इस चीज़ का विशेष ध्यान दें, टेम्परेचर जो है आंच का वो बढ़ने ना दीजिएगा। दो से तीन मिनट के बाद हमारा जो राइस है वो परफेक्टली टॉस हो चुका है। अब हम इसमें आधा गिलास के करीबन वाइट वाइन का इस्तेमाल करेंगे। वाइट वाइन जो है बहुत ही अच्छा फ्लेवर दे देता है रिसोतो को। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है आप सिंपली स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे कंटिन्यू स्टेयर करते रहिए, घुमाते रहिए लेडल से। राइस को ध्यान रहे ड्राई होने से बचाना है ताकि राइस के अंदर बराबर मॉइस्चर बना रहे, इस चीज़ का भी विशेष ध्यान देना है। यहाँ पे मैं इस्तेमाल करूँगा वेजिटेबल स्टॉक का, जो मैंने ऑलरेडी पहले से बना के रखा हुआ था। आप चाहिए तो चिकन स्टॉक अवेलेबल है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर स्टॉक में कुछ भी अवेलेबल नहीं है तो आप सिंपली वाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे वेजिटेबल स्टॉक एक बार में एक लेडल ही डालूँगा, इससे ज़्यादा नहीं डालूँगा। अगेन रिजोतो को कुक करूँगा, कंटिन्यू चलाता रहूँगा और इसको जैसे ही अगेन रिड्यूस होगा पानी को इस तरह से सोक कर लेगा जो स्टॉक है या पानी है। उसके बाद जैसे कि मैंने कहा है राइस को ड्राई होने से बचाना है, फिर से मैं एक लेडल डालूंगा। इसी प्रोसेस को मैं लगातार तीन से चार बार कुक करता रहूँगा।
अगेन जब कभी भी आप रिजोतो राइस बनाएं तो जो पैकेट यहाँ पे मोस्टली जो है रिजोतो राइस के पैकेट में मिलता है, उस पर पूरा इंस्ट्रक्शन दिया रहता है कि कैसे कैसे हम रिजोतो राइस को स्टेप बाय स्टेप बना सकते हैं। आप चाहिए तो वो वाला इंस्ट्रक्शन भी फॉलो कर सकते हैं। जब भी रिजोतो बनाएं तो पेशेंस रखना ज़रूरी है, घाई में ना लें। इसके स्टेप्स ही हैं, इसका अच्छा रिजल्ट तक पहुंचाएंगे। रिजोतो को एक अच्छा रिजल्ट देने के लिए उसमें पेशेंस रखना ज़रूरी है। जैसे कि मैं कह रहा था कि स्टेप बाय स्टेप हम इसमें स्टॉक या वाटर जब इस्तेमाल करते हैं तभी जाके पूरा स्टार्च जो है राइस अपना रिलीज़ कर पाता है। एक ही बार में अगर पूरा पानी डाल देंगे, बोलेंगे इंडियन स्टाइल जैसा हम बनाते हैं तो बन जाएगा, बिल्कुल भी नहीं, नहीं बन पाएगा दोस्तों। पूरा राइस जो है मसअप हो जाएगा। इसीलिए आपके साथ मैं ये टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर कर रहा हूँ ताकि आपका रिसोतो मसअप होने से बच सके, एक परफेक्ट रिसोतो आप आसानी से घर पे भी बना सके। अब यहाँ पे जो सौते किया हुआ mushroom था वो ऐड ऑन कर लेना है, क्योंकि जो अल दंते स्टेज पे है हमारा रिसोतो आ चुका है। अब mushroom डालने के बाद इसको अगेन थोड़ी देर पका लेना है, एक से दो मिनट और। बीच में मैंने थोड़ा सा पिंच ऑफ सॉल्ट का इस्तेमाल किया था, वीडियो पॉज था तो आप लोग देख नहीं पाएगा वीडियो में। सो जैसे कि आपको पता है दोस्तों, काफ़ी टाइम लगता है इसमें, पंद्रह से बीस मिनट तो पूरा वीडियो हम आपको दिखा नहीं पाते हैं, एडिटिंग करना पड़ता है इसको, तो इस वजह से आपको क्लिप नहीं दिख पाएगी। तो रिसोतो हमारा बन चुका है परफेक्ट अल दंते। यहाँ पे हमने गैस की फ्लेम को कर देना है बंद। एक टेबल स्पून के करीबन butter ऐड कर लेंगे। जैसे कि मैं पहले बताया था कि सॉल्ट बैलेंस के हिसाब से डालें, ऑलरेडी butter में भी सॉल्ट रहता है। साथ ही साथ इस्तेमाल करेंगे parmesan reggiano cheese. Parmesan reggiano cheese डालने से जो रिसोतो है एकदम क्रीमीनेस आ जाता है रिसोतो के अंदर और टेस्ट हो जाता है एकदम डिलीशियस। तो जब कभी भी रिसोतो बनाएं तो उसमें parmesan cheese ज़रूर डालें। इटालियन चीज़ है दोस्तों, काफ़ी अच्छा रिच एंड क्रीमी बना देता है डिश को। parmesan cheese थोड़ा महंगा मिलता है होटल एंड Restaurant में। जब भी हम इसे परचेज़ करते हैं तो पूरा का पूरा ब्लॉक ख़रीद लेते हैं ताकि रेट वाइज हमें थोड़ा राहत मिले। आजकल सुपर मार्केट में भी 100-200 ग्राम के पैक में parmesan cheese मिल जाता है, साथ ही साथ रिसोतो राइस भी मिल जाता है। तो आप वहाँ से बाय कीजिए और घर पे बना सकते हैं mushroom risotto आसानी से। तो दोस्तों mushroom risotto बन के तैयार हो चुका है, क्लासिक Italian mushroom risotto. गर्मा गर्म इसको सर्व कर लेंगे। अगर आपको रिसोतो में mushroom पसंद नहीं है तो आप वेजिटेबल रिसोतो बना सकते हो। अगर आप सी फूड या आप प्रॉन्स रिसोतो बना सकते हो। बहुत सारे ऑप्शन हैं, बहुत सारे वैरायटी में आप अपने टेस्ट के according flavour and twist risotto के अंदर डाल सकते हो। दोस्तों डेढ़ साल पहले ऑलरेडी मैंने एक वीडियो अपलोड किया है रिसोतो से रिलेटेड, रिसोतो क्रीमा दी पेस्तो। आप वो वीडियो भी ज़रूर देखिए, मेरे यूट्यूब चैनल पे है।
उस टाइम पे स्टार्टिंग फेस में मैंने चैनल स्टार्ट किया था तो मैंने आवाज़ नहीं डाला है। वहाँ पे restaurant style pre cooked risotto rice में कैसे रिसोटो बनाया जाता है वो वीडियो को एक बार ज़रूर देखिएगा। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe करना ना भूलिएगा। Thank.